सम्तल पारगमन ग्रेटिंग आंके प्रस्थ भी हम देखेंगे तो सबसे पहले अपना जो देखते हैं आज सम्तल पारगमन ग्रेटिंग क्या होता है तो सम्तल पारगमन ग्रेटिंग एक ऐसी युक्ति होती है जिसमें अत्यधिक संख्या में स्लिट्स होते हैं ये स्लिट समान दूरियों पर और समान चवड़ाई के होते हैं और इसमें जो स्लिट जो होता है वो पारदर्सी होता है जिनकी चवड़ाईया समान होती है और कुछ अपारदर्सी हिस्से होते हैं जिसमें से प्रकास के क्रिणे आगे की और नहीं जा पाती ये अपारदर्सी हिस्सा होता है ये भी समान चवडाई के होते हैं तो समतल पारगमन ग्रेटिंग को जब समतल पारगमन ग्रेटिंग से प्रकास की किरिने अपतित होती है तो उस इस्तिती में पारदर्सी हिस्से से प्रकास की किरिने आगे की और निकल जाती है और अपारद या N-Sleto में जो विवरतन होता है ऐसा हम मान सकते हैं जो संतल पार्गमन ग्रेटिंग में जो विवरतन होता है उसको N-Sleto द्वारा विवरतन का उधारण माना जा सकता है अब इसके बाद देखते हैं इसकी बनावट कैसे होती इसकी बनावट देख लेते हैं संतल पार्गमन ग्रेटिंग बनाते समय हम एक संतल काच का आयता का टूड़ा लेते हैं और इस संतल काच के टूड़े पर हीरे की नोक की सायता से समान दूरियों में बहुत सारी पतली समान मोटाई की रेखाएं खिची जाती है और इन रेखाओं के बीच में जो स्लिट बनता है वह स्लिट पारदर्सी होता है और जो रेखाएं जो होती है वह अपारदर्सी होती है तो इस प्रकार से समतल पार्गमन ग्रेटिंग का बनावट होता है और यहाँ पर समतल पार्गमन ग्रेटिंग में जो हम प्रियोग के लिए जो युक्ति लेते हैं समतल पार्गमन ग्रेटिंग को लेते हैं उसमें एक सेंटिमीटर में लगभग दस हजार रेखाएं खिची गई होती है अब इसके बाद देखते हैं इसका सिद्धान क्या होता है समतल पार्गमन ग्रेटिंग का सिद्धान बहुल स्लिटों पर आधारित है हम समतल पारगमन ग्रेटिंग की साहता से बहुत सारे स्लिटों में विवरतन कैसे होता है उसके बारे में हम जान सकते हैं समतल पारगमन ग्रेटिंग की साहता से यदि समतल पारगमन ग्रेटिंग के में यदि एक इंच में यदि 15,000 रेखाएं खीची गई हो तो उस इस्तिति में जो ग्रेटिंग अंतराल जो होता है अभी आगे देखेंगे ग्रेटिंग अंतराल के बारे में चित्र के माध्यम से तो ग्रेटिंग अंतराल को अपन दर्साते हैं A प्रस B से और यदि एक इंच में 15,000 रेखाएं किची गई होती है तो उस इस्तिती में जो ग्रेटिंग अंतराल का जो मान होता है वह होता है 2.54 बटे इतना सेंटीमीटर 15,000 सेंटीमीटर हम इसको एक डाइग्राम के माद्याम से देख सकते हैं यहाँ पर देखे यदि मान लो L एक लेंस है यह इसका सेंटर पॉइंट है और X, Y पर्दा है तो उस इस्तिती में उस इस्तिती में यदि G1, G2 यदि ये एक समतल पारगमन ग्रेटिंग है उस इस्तिती में इस पॉइंट को यदि capital A से दर्सा है इस पॉइंट को यदि हम capital B से दर्सा है और इस पॉइंट को यदि हम capital C से दर्सा है तो यहाँ पर AB एक पारगमन ग्रेटिंग है जिसमें से प्रकास की किर्णे इस lens के माध्यम से फोकसित हो करके इस बिंदू PO पर मिलती है उसी प्रकार से इलर से भी ये इस lens की साथा से फोकसित हो करके बिंदू PO पर मिलती है तो उस स्थिति में AB एक slit की तरह कायर करता है और BC अपारगमन ग्रेटिंग होता है जिसमें से प्रकास की किर्णे PO तक नहीं पहुचवाती तो उस स्थिति में यदि A और B की बीच की दूरी को यदि हम इसमाल के A से दर्साएं और B और C के बीच की दूरी को यदि हम इसमाल B से दर्साएं तो यही A प्लस B ये कहलाता है ग्रेटिंग अंतराल और ये ग्रेटिंग अंतराल यदि हम समतल पारगमन ग्रेटिंग में एक इंच में 15,000 रेखाएं खीचें तो उस स्थिति में इस ग्रेटिंग अंतराल A प्लस B का मान होता है 2.54 बटे 15,000 सेंटिमेटर तो इस प्रकार से ये ग्रेटिंग अंतराव का मान होता है इसके बाद हम देखते हैं यहाँ पर यह जो पीओ जो बिंदू है पीओ बिंदू पर प्रकास की किर्णे तभी आपतित होती है जब यहाँ पर विवरतन कोंड का जो मान है वह जीरो है मतलब यहाँ पर सीधी सीधी प्रकास की किर्णे लेंस के द्वार फोकसित हो करके पीओ पर मिल रही है तो इस स्थिति में PO पर प्रकास की तिवरता maximum होती है और यहाँ पर हमको केंद्रिय प्रधान उच्छिस्ट प्राफ्थ होता है जिसमें प्रकास की तिवरता maximum होती है अब यदि थीटा विवर्तन कोंड से इस स्लिट से प्रकास की केंड़े लेंस के द्वारा यदि इस परदे पर फोकसित होती हैं तो उस इस्तिती में वे सारी केंड़े पीओ पर फोकसित नहीं हो करके एक अन्य बिंदू पर फोकसित होती हैं तो उसके लिए देखते है यदि थीटा विवर्तन कोण से किरिने लेंज एल द्वारा परदे एक्स वाई पर फोकस होती है तो बिन्दु पी वन पर विवर्तन प्रतिरूप राप्थ होता है और इस इस्तिती में जो पथांतर जो होता है इस इस्तिती में पथांतर पथांतर को हम इसके लिए हम एक दूसरा डाइग्राम बनाते हैं यहांपर यहांपर ए लेन्स्ट पांतर जो पांतर आ है यदि थीटा कोड से इस लेंस पर आपतीस होती है इस परकार पर और यह फोकसित होंगी तो P0 पर फोकसित ना होकर के अन्य बिंदू पर यह किरेणे फोकसित होती है मालों इसे हम P1 से दर्सा है तो उस इस्तिती में इस बिंदू पर फोकसित होती है और यह जो कौण होता है यह थीटा के बराबर होता है यह पॉइंट A है यह पॉइंट B है यह पॉइंट C है यदि हम बिंदू A से इस पर लंब खीचे A D तो यह पथांतर कहलाता है A D एक लंब खीचे तो C D जो होता है यह पथांतर कहलाता है तो यहां पथांतर बराबर होता है ग्रेटिंग अंतराल A प्लस B इन्टू साइन थीटा यहां पथांतर का मान होता है A प्लस B इन्टू साइन थीटा के बराबर अब यहां पर हम द्वित्य कुच्चिस्ट और निमनिष्टों की इस्तितियां देखते हैं यहां पर क्यावल हम सुत्र ही देखेंगे इसकी इस्तावना नहीं देखेंगे उच्चिस्टों की इस्तिती अब हम देखते हैं उच्चिस्टों की क्या इस्तिती है तो उच्चिस्टों के इस्तिती के लिए जो सुत्र है इस सुत्र से दिया जाता है A प्लस B आपका ग्रेटिंग अंतराल है साइन थीटा जहां पर थीटा विवरतन कोंड है तो A प्लस B साइन थीटा वराबर होता है प्लस माइनस N इंटु लेम्डा जहां N कमान एक, दू, तीन आदि हो सकते हैं और लेम्डा जो होता है ये प्रगास का तरंग दैरिया तो उचिष्ठों के इस्तिती को हम इस सुत्र की साहता से याद कर सकते हैं इसके बाद हम देखते हैं निम्निष्ठों के इस्तिती निम्निष्ठों के इस्तिती निम्निष्ठों के इस्तिती को हम इस सुत्र से दिनोट करते हैं यहाँ पर होता है ए प्लस बी साइन थीटा जहां पर ए प्लस बी ग्रेटिंग अंतराल है थीटा विवर्तन कोड है यह बराबर होता है इसमाल M बटे capital N into lambda के बराबर यह होता है plus minus इसमाल M बटे N into lambda इसको दे देते हैं पर equation number 30 यहाँ इसमाल M बटे N का मान इसमाल N के बराबर नहीं होता यहाँ इसमाल M बटे N यह बराबर नहीं है N के यदि यह N के बराबर हो जाएगा तो वह उचिष्टों की इस्तिती हो जाएगी अब यहाँ पर जो इसमाल M जो होता है इसमाल M जो निमनिष्ट कौन से क्रम का है उसको प्रदर्शित करता है प्रथम निमनिष्ठ है या दूइतिय निमनिष्ठ है यदि M कमानेक है तो प्रथम निमनिष्ठ होगा M कमान दो है तो दूइतिय निमनिष्ठ होगा और N जो है ग्रेटिंग अंतरालों में मतलब ये n जो होता है ये grating में कुल कितने सारे slit है उसकी संख्या को प्रदर्शित करता है तो निमनिश्ट्यों की इस्तिती को हम इस सुत्र के द्वारब प्रदर्शित कर सकते हैं ये फार्मूला है a plus b sin theta is equal to plus minus small m बटे capital N into lambda यहाँ a plus b grating अंतराल है theta विवरतन कोड है small m निमनिश्ट का करम है और capital N ये grating में मतलब समतल जो पारगमन grating है उसमें कुल कितने slit है उसकी संख्या है और lambda प्रकास का तरंग दैर है तो इन सुत्रों की साहता से हम उच्चिष्टों के इस्तिती और निमनिश्टों के इस्तिती संतल पारगमन grating में हम ज्याद कर सकते हैं इसके बाद हम देखते हैं अगला टॉपिक है हमारा विवरतन को प्रदस्चित करने वाले कुछ साधारन प्रियोग का बाद प्रियोग नहाँ कर दो कि प्रियोग प्रियोग साधारी प्रियोग नहाँ झाल विवर्तन को प्रदस्यत करने वाले कुछ साधान प्रयोग इसमें से पहला प्रयोग है जिसकी साहता से हम एकल स्लिट में विवर्तन कैसे होता है उसको हम आसानी से प्रयोग करके देख सकते हैं इसके लिए हम क्या करते हैं जो blade जो होता है razor blade दो razor blade लेते हैं और उसको इस प्रकार से पकड़ते हैं उन दोनो razor blade को कि वहां पर एक slit बने जैसे razor blade जो होता है दो razor blade इधर मालो एक razor blade ऐसा है इधर kablet ऐसा है इसको इस प्रकार से पकड़ें कि दोनों के बीच में एक slit बने और इसकी दूसरी योर यदि कोई प्रकास रोध हो उस प्रकास रोध को हम देखते हैं और इसके बीच की जो दूरी है उसको क्रमसा कम करते जाते हैं तो एक इस्तिती ऐसे होती है कि हमें प्रकास की जो किर्णे हैं वो रंगिन दिखाई देना होती मतलब रंगिन दिखाई देता है जब दोनों blade को हम इस प्रकार से पकड़ते हैं कि दोनों blade के बीच एक slit बने और दूसरी और प्रकास रोथ हो उस प्रकास रोथ को हम देखते हैं और साथी साथ देखते हुए ये जो श्रिट की जो दूरी है उसको क्रमसा कम करते जाते हैं तो एक इस्तिती ऐसा होता है कि हमें जो प्रकास की जो किर्णे हैं और रंगिन दिखाई देती हैं दूसरी ओर की केने जो कि हमें विवर्तन की घटना को बताती है तो यही इसका पहला प्रयोग था उसके बाद फिर दूसरा प्रयोग दूसरे प्रयोग में यदि दूर से कोई प्रकास की कीरन आ रही है उसके सामने यदि हम कोई व्रित्त कार अवरोद रख देते हैं दूर से प्रकास केड़ने आ रही हैaters, उसके सामने एक वृत्ताकार अवरोध लिए और से परदा है तो उस इस्थिति में जब वृत्ताकार आवरोध है तो हमें यहां पर इस वृत्ताकार अवरोध की जो चाया जो होती है उसके Сेंटर में हमें चंकिला दिखाई देता है उसका जो केंदर होता है हुआ चमकिला दिखाई देता है, चमकिले धब्बे के रूप में दिखाई देता है, तो ऐसा वास्तों में होता कैसे है, इसके बारे में अपने जानते हैं, जब दूर से कोई प्रकास किर्णे के सामने कोई विर्ति अवरोद आ जाता है, तो उस इस् संपोसी ब्यतिकरण करती तो संपोसी ब्यतिकरण के कारण जो यहां पर इसमें जो सेंटर जो होता है यह चमकिला दिखाई देता है तो इसका रिजन क्या लिखोगे क्वेस्टन इसको इस प्रकार से पूछता है यदि दूर से आने वाली प्रकास के मार्ग में यदि वृत्त विरति अरोध की जो जियामिती चाया होती है उसका केन्धर चमकिला दिखाई देता है ऐसा क्यों इस प्रकार का प्रश्ण पूछा जाता है तो आपको उत्तर देना होगा जब दूर से आने वाली प्रकास किरिणे वृति- अरोध पर पढ़ती हैं तो वृति-अरोध के वार प्रियोर उस प्रकास की किर्णों का विवर्तन हो जाता है और ये विवर्तित किर्णे संपोसी वेतिकर नुत्पन करती हैं जिसके कारण इसके जैमिती छाय के सेंटर में या केंदर में हमें चमकिला बिंदू प्राफ्त होता है इसके बाद एक और प्रियोग है, इसको भी हम करके देख सकते हैं यदि हम रुमाल को फैलाएं और फैला करके दूसरी और किसी प्रकास रोथ को देखें तो उस इस्तिती में जो रुमाल जो बना होता है, उसके बीज में छोटे-छोटे छिद्र होते हैं तो उसकी साहता से भी प्रकास की किरिणे विवर्तित होती हैं, तो उसकी साहता से भी हम विवर्तन की घटना को देख सकते हैं तो ये विवर्तन को प्रदस्चित करने वाले कुछ साधारन प्रियोग हैं इसके बाद आपने देखते हैं ध्वनी और प्रकास तरंगों में जो वीवर्थन होता है तो कैसे वीवर्थन होता है उसके बारे में जानते हैं ध्वनी और प्रकास तरंगों में जो वीवर्थन होता है और रूम के बाहर या कमरे के बाहर कोई आवाज आ रही है तो रूम में बैठे हुए बैक्तियों को भी वही आवाज सुनाई देती है ऐसा ध्वनी तरंगों के मुड़ने के कारण होता है और ध्वनी तरंग क्यों मुड़ती है इसका भी रीजन है ध्वनी तरंगों का जो तरंग दैर होता है उसकी कोटी या उसका क्रम एक मीटर का होता है और फिर जो अवरोधों का जो क्रम होता है या अवरोध जो होता है वह भी इसी कोटी की लगभग होता है इस कारण धवनी तरंगे और रोधों के किनारों पर मुड़ जाती है इस वज़ा से बाहर की आवाज कमरे में बैठे हुए बैक्तियों को सुनाई देती है लेकिन प्रकास की किर्णे हमें साथ सरल रेखा में गवन करती है प्रकास की किर्णे कभी भी मतलब एक निश्चित इस्तितियों में ही उनमें विवर्तन होता है कभी भी भी विवर्तित नहीं होती उसका रीजन है प्रकास की किर्णों का जो तरंग दैर जो होता है वह बहुत कम कोटी का होता है और जो अवरोध जो होता है वह बहुत अधिक कोटी का होता है या उसकी कोटी बहुत अधिक होती है जिसके कारण समाने तह प्रकास तरंगों में विवरतन की घटना नहीं होती है विवरतन की घटना केवल तभी होती है जब अवरोध या छिद् क्रम है वह तरंग दैर्द की कोटी का होता है उसे इस्तिती में प्रकास की तरंगों में विवरतन की घटना होती है और ध्वनी तरंगों में विवरतन की घटना क्यों होती है क्योंकि ध्वनी तरंगों का जो तरंग दैर्द है वह और अवरोधों का जो तरंग दैर्द है उस एक समान कोटी के होते हैं इस वजह से ध्वनी तरंगों का विवरतन होता है और प्रकास तरंगों में विवरतन की घटना कब होगी? जब औरोध हो या फिर जो छिद्र है जिसमें से प्रकास की तरंगे आपतित होती है उसका जो कोटी जो है वह प्रकास तरंग दैर्थ की कोटी का हो तभी प्रकास की तरंगों में विवर्तन की घटना होती है अन्य था उसमें विवर्तन की घटना नहीं होती इसके बाद देखते हैं व्यतिकरण और विवर्तन में अंतर अब तक हम लोगों ने प्रकास का व्यतिकरण और प्रकास के विवरतन के बारे में पढ़ा है अब हम देखते हैं प्रकास के व्यतिकरण और विवरतन में क्या अंतर है व्यतिकरण और विवरतन में अंतर अब तक हमने देखा प्रकास के व्यतिकरण के बारे में जाना है और विवर्तन के बारे में भी जान चुके हैं तो अब इन में अंतर क्या होता है इसके बारे में देखते हैं तो जैसे इसमें पहला अंतर देखे इधार है व्यतिकरण और इधार विवर्तन व्यतिकरण कब होता है जब दो समान आवरिती और लगभग समान आयाम की तरंगे एक ही दीशा में गमन करती है तो उनका अध्यारवन होता है जिसके कारण प्रकास का व्यतिकरण होता है और विवरतन की घटना कब होती है एक ही प्रकास स्रोथ होता है और उनमें जो तरंगागर होती है उसका प्रतेक बिंदु तरंग स्रोथ की तरह कायर करती है और उन तरंग सरोतों से जो द्वितियक तरंगिकाई निकलती है उन द्वितियक तरंगिकाई का अध्यारोपन होता है और वहाँ विवरतन के कारण वहाँ पर विवरतन की घटना होती है मतलब विवरतन के लिए एक ही प्रकासरोत होता है और वैतिकरण के लिए दो प्रकास रोत होते हैं और ये दोनों प्रकास रोत लगभग समान आवरिती मतलब समान आवरिती और लगभग समान आयाम के होते हैं उनका अध्यारूपन होता है जिसके कारण विवरतन की गटना होती है वैतिकरण में एक ही प्रकास रोत में जो तरंगागर होता है उसमें से द्वित्यक तरंगेकाय निकलती है जिसमें उनके द्वित्यक तरंगेकायों के अध्यारुपन के कारण वहाँ पर विवर्तन की गटना होती है इसके बाद इसमें दूसरा अंतर है दूसरा अंतर वैतिकरण फ्रिंजों की जो चवड़ाई जो होती है वह एक समान होती है जबकि विवर्तन फ्रिंजों की चवड़ाई जो होती है वह हमेशा एक समान होती है जबकि विवर्तन फ्रिंजे जो होती है वो कभी भी समान नहीं हो सकती व्यतिकर्ण फ्रिंजे समान होती है विवर्तन फ्रिंजे समान नहीं होती है इसके बाद फिर इसमें तीसरा अंतर है सभी जो दिप्त फ्रिंजे जो होती है सभी जो दिप्त फ्रिंजे जो होती है उनकी तिवरता एक समान होती है और विवर्तन में भी केवल केंद्री उचिस्ट की तिवरता जो होती है वह अधिक्तम होती है क्योंकि विवर्तन में एक केंद्री उचिस्ट होता है और बाकी द्वित्यक उचिस्ट कहलाते है तो जो केंद्री उचिस्ट होता है उसकी तिवरता मैक्जिमम होती है और जो द् इसमें चौथा अंतर है, ब्यतिकरण में जो अधिप्त फ्रिंजे जो बनती है, उसकी तिवरता सुन्य होती है, और जबकि विवर्तन में जो अधिप्त फ्रिंजे जो बनती है, उसकी तिवरता कभी भी सुन्य नहीं होती है, यह मतलब एकदम से वो जीरो के बराबर नहीं हो जब विवर्तन में अदिप्ध फ्रिंज बनती हैं उनकी जो तीवरता हैं तो इस प्रकार से चार अंतर हैं पहला अंतर परिभासर से संबंदित हैं दूसरा अंतर व्यतिकरण जो फ्रिंज हैं उसकी चौड़ाई से संबंदित हैं तीसरा अंतर दिप्ध फ्रिंज कैसे बनते इसके बाद देखते हैं विवर्टन से सम्बंदित आंकेक प्रस्ट विवर्टन से सम्बंदित आंकेक प्रस्ट इसमें से हमारा पहला प्रस्ट है एक स्लिट स्वेद प्रकास से प्रकासित है लिख लिजिए प्रस्टन एक स्लिट स्वेद प्रकास से प्रकासित है लाल प्रकास के लिए के लिए दरंग दैद 6500 इंगस्ट्राम है इसके लिए प्रथम निमनिस्ट इसके लिए प्रथम निमनिस्ट थेटा बराबर 30 अंस पर प्राप्त होता है स्लिट की चवड़ाई याद करना है स्लिट की चवड़ाई याद कीजिए हमारा प्रस्न है एक स्लिट स्वेद प्रकास से प्रकासित है लाल प्रकास के लिए तरंग दैद 6500 इंगस्ट्राम है इसके लिए प्रथम निमनिस्ट थेटा बराबर 30 अंस पर प्राप्त होता है तो हमें स्लिट की चवड़ाई याद करनी है यहाँ पर जो सुत्र जो प्राप्त होगा वो किसके लिए प्राप्त होगा प्रथम निमनिस्ट के लिए हमारा क्या फार्मूला होता है प्रथम निमनिस्ट के लिए जो पतांतर जो होता है वो होता है डी साइन थेटा बराबर लेम्डा तो यहाँ पर जो सूत्र होगा वो सूत्र होगा प्रत्थम निम्निष्ट के लिए प्रत्थम निम्निष्ट के लिए D sin theta पर आप लेम्डा होता है यहाँ पर D slit की चौड़ाई है ठीटा विवरतन कोंड है और लेम्डा तरंग दयद है तो यहाँ पर अब दिया है लेम्डा बराबर दिया है लेम्डा लाल प्रकास के लिए कितना दिया है 65,000 एंगस्ट्राम किसको गहते हैं एक एंगस्ट्राम बराबर कितना होता है एक एंगस्ट्राम बराबर होता है 10 की घात माइनस 10 मीटर इस एंगस्ट्राम को हम मीटर में बदलेंगे तो मीटर में बदलते हैं यह हमको प्राफ्त होता है 6,500 गुडित एंगस्ट्राम का मतलब होता है 10 की घात माइनस 10 मीटर तो λेंबडा बराबर मिल गया हमको 6500 गुडित 10 की घाथ मैनस 10 मीटर और थीटा बराबर दिया है 30 अतह sin 30 का मान कितना हो जाएगा sin 30 बराबर sin 30 और sin 30 का मान होता है 1 upon 2 1 upon 2 मतलब 0 find 5 अब इन मानों को हम सूत्र में रखते हैं अब सूत्र D sin theta बराबर lambda से हमको मान गयाक करना है D का तो D बराबर हो जाता है ये lambda बटे sin theta और यहाँ पर हम को मान मिलेगा D बराबर lambda का मान कितना है 6500 गुडित 10 की घात माइनस 10 बटे sin theta का मान है 0.5 या इसी को हम आगे हल कर सकते हैं D बराबर ये हो जाएगा बटे 5 दसमलों हटा देते हैं तो आसानी से हल हो जाता है अब इसके बाद डिवाइट कर देते हैं D बराबर मिलेगा 5 से डिवाइट करो 5 एकम 5 5 तिया 15 और ये 3 0 गुडित 10 की घात माइनस 10 अब यहाँ पर देखे ये इतना मीटा रहे अब यहाँ पर देखिए इस संख्या के सबसे अंत में दसमलों होता है और दसमलों जब भी बाई और प्रतिस्थापित होता है तो उस इस्तिती में उसे हम दस के घात के धनात्मा घात के रूप में लिखते है जब भी दसमलों बाई और प्रतिस्थापित होता है तो उस इस्तिती में हम जितना इस्तान दसमलों प्रतिस्थापित होता है उतना दस के उपर घाब लगा करके यहाँ गुणा करते है तो जब भी इसको वैग्यानिक पद्दते में लिखा जाता है तो उस इस्तिती में दसमलों से पहले केवल एक ही अंक होता है तब तक हम दसमलों को प्रतिस्थापित करते हैं तो किसी भी संख्या के सबसे last में दसमलो होता है, तो यहाँ पर दसमलो है, तो इधार कितने इस्थानों तक परतिश्ठापित करना पड़ेगा, 1, 2, 3, 4 इस्थानों तक दसमलों को परतिश्ठापित करेंगे, तो हम इसको आगे लिख सकते हैं 1.3 into 10 to power 4 into 10 to power minus 10 इतना मीटर और ये हमको मिलेगा d बराबर 1.3 into आथार समान रहने पर घाब जुडते हैं इसलिए ये हो जाएगा 4 में minus 10 जुड़ेगा तो minus 6 इतना मीटर तो d बराबर मिलेगा हमको 1.3 into 10 to power minus 6 मीटर ये स्लिट की चौड़ा ये हमारा आंसर है इसके बाद एक और प्रसना है इसी से सम्बंदित उसको देखते है दूसरा प्रस एक बीच अवड़ाई वाला स्लिट छे हजार पांसों इंगस्ट्राम तरंद बैर्द वाले प्रकास से प्रकासित है एक डी चवड़ाई वाला स्लिट प्रत्रम उच्चिस्ट दी के किसमान के लिए प्रत्रम उच्चिस्ट तीज अंस के विवर्तन कोंड पर बंता है देखो पिछले और अभी के प्रस्ण में थोड़ा सांतर है पिछला जो प्रस्ण था उसमें प्रत्रम निम्निस्ट था यहां पर है प्रत्रम उच्चिस्ट तो यहां पर कौन सा सुत्र प्रयोग होगा प्रत्रम उच्चिस्ट के लिए पथांतर का मान कितना होता है एकल स्रिट में विवर्तन में हमने देखा था प्रतम उचिस्ट के लिए जो पतांतर D sin theta का जो मान जो होता है वो 3 lambda बटे 2 के बराबर होता है उस सुत्र का यहाँ पर प्रियोग होगा तो सुत्र होगा उप्योग यहाँ पर प्रतम उचिस्ट के लिए D sin theta बराबर होता है 3 lambda बटे 2 इस सुत्र का प्रियोग होगा यहाँ दिया है lambda बराबर 6500 एंग स्टांग यह बराबर होगा 6500 गुड़ी 10 की घात माइनस 10 एंग स्टांग इतना मीटर और theta बराबर मिलेगा आपर दिया है 30 अंस अता साइन theta बराबर मिल जाएगा साइन 30 अंस बराबर सुन्य दसम्रूप पाट इसके बाद सूत्र डी साइन theta बराबर 3 बटे 2 लेमड़ से यह हमको मिल जाएगा डी बराबर 3 लेमड़ बटे 2 इंटू साइन theta और यह मान रखेंगे हम यहाँ पर तो डी बराबर 3 गुड़ीद 6500 गुड़ीद 10 की घात माइनस 10 बटे 2 इंटू साइन theta का मान हो जाएगा 0.5 यह हमको प्रावत हो जाएगा 0.5 इंटू 2 1 यह मिल जाएगा हमको डी बराबर उपर में गुणा कर देते हैं यहाँ पर 3090, 3090, 6 तिया 18 और एक 19 19,500 गुड़ीद 10 की घात माइनस 10 इतना मीटर यह इसी को अपन वैग्यानिक पद्धाती में लिखें तो वैग्यानिक पद्धाती में क्या होता है दसम्रों से पहले केवल एक ही अंग होना चाहिए तो यहाँ पर दसम्रों से पहले एक, दो, तीन, चार, पांच अंग है इसलिए हम इसको दसम्रों को बाई और प्रतिस्थापित करेंगे तो यह हमको मिलेगा दी बराबर 1.95 इंटो 10 तू पावर एक, दो, तीन, चार चार इसलिए परतिस्थापित के हैं तो चार गुडित 10 के गार मानस 10 मीटर और यहाँ से हमको मिल जाएगा दी बराबर 1.95 इंटो 10 तू पावर मानस 6 इतना मीटर यह हमारा आंसर तो इस प्रकार यह विवर्तन से संबंदित आंकिक प्रस्ण हुए कुछ आंकिक प्रस्ण व्यतिकरण से भी संबंदित है उसको भी देख लेते हैं जो बचा हुआ था व्यतिकरण से संबंदित आंकिक प्रस्ण बेति करन से संबंधिर आंकी प्रस्न प्रस्न लिखिए यहां पर यंग के प्रियोग में दोस्रेटों के बीच की दूरी दोस्रेटों के बीच की दूरी 0.03 cm है दोस्रेटों के बीच की दूरी चौथे देप्त फ्रिंज केंद्री फ्रिंज से केंद्री फ्रिंज से एक सेंटिमीटर दूर है तो प्रकास का तरंगदेर्द याद करो हमारा प्रस्न है यंग के प्रियोग में दोस्रेटों के बीच की दूरी सुन्य दसमलो सुन्य तीन सेंटिमीटर है तथा एक दसमलो पाँच मीटर दूर रखे परदे पर चौथी देप्त फ्रिंज केंद्री फ्रिंज से एक सेंटिमीटर दूर है तो हमें प्रकास का तरंगदेर्द ग्याद करना है जब भी किसी आंकिक प्रशन को हल करते हैं तो सबसे पहले प्रशन को सावधानी से पढ़ लेना चाहिए कि यहाँ कौन से टापिक से और कौन से सुत्र से रिलेटिव है मतलब कौन से सुत्र से संबंदित है सबसे पहले वो जान लेना चाहिए तो यहाँ पर देखो यंग के प्रयोग से संबन्दी था यहाँ प्रस्ण और यह दिप्थ फिरिंज लिखा है यहाँ पर चाओ थे दिप्थ फिरिंज और केंदरी फिरिंज से 1 cm दूर ऐसा दिया है मतलब इसमें जो फार्मूला जो लगेगा वो आपका हो जाता है एक्स बराबर एन लेम्डा केपिटल डी बटे इसमाल डी जहां एक्स केंदरी फिरिंज से एनवे दिप्थ फिरिंज की दूरी होती तो उस फार्मूले के यहाँ उप्योग होगा अब यहाँ क्या-क्या दिया है उसको देख लेते हैं यहाँ पर दिया है यहीं से चाड़ू करते हैं एन कमान चाउथा दिप्रिंज मतलब चार लेम्डा कमान हमको ग्यात करना है ग्यात नहीं है डी बराबर दिया है डी क्या जीज़ है स्लिट से परदे की दूरी और हमारा जो परदा है वह एक दसनलों पांच मीटर दूर रख गया है यह वह गया एक दसनलों पांच मीटर और इसमाल D का भी मान दिया है दोनों स्लिटों के बीज की दूरी सुन्य दसम्लों सुन्य तीन सेंटीमीटर अब सेंटीमीटर को मीटर में बदलना पड़ेगा तिये कितना हो जाएगा सुन्य दसम्लों सुन्य तीन गुडिद सिंटी का मतलब होता है दस की घार रेड़ दो इतना मीटर और साथ ही साथ दिया है एक्स बराबर कितनी दूरी पर बनता है चौथा दिप्त फ्रेंज एक सेंटीमीटर तो एक सेंटीमीटर इसको भी बदल देते हैं हम 1 इंटू 10 तो पावर माइनस 2 मीटर अब सूत्र में दे अब सूत्र एक्स बराबर एन इंटू लेम्ड़ केपिटल डी बटे इस्माल डी से यहां से हमको लेम्ड़ बराबर मिल जाएगा पूरे का बटे एन इंटू केपिटल डी मान रखते पर लेम्ड़ बराबर मिल जाएगा एक्स कमान है आपका 1 इंटू 10 तो पावर माइनस 2 इंटू D कमान है इसमाल डी कमान 0.03 इंटू 10 तो पावर माइनस 2 एन कमान है 4 इंटू D कमान है 1.5 अब इसको हम लिख सकते हैं लेम्ड़ बराबर सुन्य दसमलो सुन्य तीन गुड़िद दस की घात रिट दो और रिट दो रिट चार बटे इन दोनों को गुणा कर देते हैं यह हो जाता है 6.0 और यहां इसी को हम आगे हल करेंगे तो दसमलो हटा देते हैं तो यह हो जाएगा तीन बटे 600 गुड़िद दस की घात माइनस चार यह इसी को हम आगे लिख सकते हैं लेम्ड़ बराबर 600 से तीन को भाग देते हैं तीये मिलेगा दसमलो गाएक जीरो फिर भाग नहीं गया फिर एक जीरो बड़ा फिर भी भाग नहीं गया अब फिर आगा 6 पंचे 30 इन्टू 10 टू पावर माइनस 4 इतना अब यहाँ पर देखो दसमलो को किदर परति स्थाप़ित करना पढ़ेगा दसमलो से पहले एक अंक होना चाहिए तो दसमलो को हम दाईयोर बी स्थापित करेंगे कितने इस्तान एक, दो और हरता है तो उस इस्तिती में 10 के उपर रिदात्मक घात लगता है उस इस्तिति में 10 के उपर रिणात्मक घात लगेगा तो यह कितना हो जाएगा या इसको ऐसा कर दें कि वर दो ही इस्तान विस्तापित करें तो यह मिल जादा है 0.5 इंटो 10 to power minus 2 into 10 to power minus 4 meter या इसी को हम आगे लिख सकते हैं लेमडा बराबर 10 हम लोग 5 गुडित 10 की घात minus 6 meter और minus 6 का मतलब होता है माइक्रो या यह हमको प्राप्त हो जाएगा 25 गुडित 10 की घात minus 6 meter या यही हमको इसी को हम आगे लिखना चाहें तो इसको हम लिख सकते हैं यदि दसमलो को और आगे क्यों प्रतिस्थापित करें तो 4 इस्थान प्रतिस्थापित करेंगे तो 5000 गुडित 10 की घात minus 4 into 10 की घात minus 6 इतना meter हो जाएगा और 5000 गुडित 10 की घात minus 10 होगा तो उस इस्तिति में इसको अगे लिखते हैं लेम्डा बराबर इसी को हम आगे लिख सकते हैं पांच अजार दसम्रोद चार इस्थान दाइंड प्रतिस्था भी थुआ है कितना मीटर या यहां फे हम को मिल जाएगा लेम्डा बराबर पांच अजार गुडित दस की घात माइनस दस मीटर या इसी को हम लिख सकते हैं लेम्डा बराबर पांच अजार कितना को कहते हैं हम एंगस ट्राम ते पांच हजार एंगस ट्राम यह प्रकास का तरंग दैर है लेम्डा बराबर पांच हजार एंगस ट्राम धन्यवाद